Hello friends, good evening, this is Manish Sharma from Make My Stock. आज हम डिस्कस करेंगे मार्केट पार्टिसिपेंट्स के एफएनओ डेटा analysis पर। लास्ट टाइम हमने लास्ट ट्वेंटी इयर्स का निफ्टी का डेटा analysis करके हमने अपना कंक्लूजन दिया था। लास्ट वीडियो में आप आप उसको रेफ़र करके एक बार देख सकते हैं कि हमने क्या डिस्कस किया था। आज जो हम डेटा एनालाइज करने वाले हैं वो एफएनओ डेटा पे डिस्कस करेंगे। ये एनएसई का वेबसाइट है, इसमें हमने F N O participant wise open interest का ये फाइल होता है जो एवरी डे अपलोड होता है एनएसई की वेबसाइट पे, वहाँ से हम ये डेटा डाउनलोड करते हैं। चलिए हम इस पे ईच पार्टिसिपेंट वाइज डेटा पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखते हो तो ये चार इंपॉर्टेंट पार्टिसिपेंट्स है मार्केट में, client, DII, FII and pro. ये जो डेटा है ये फिफ्टींथ जनवरी का डेटा है और इसमें हमारे पास index फ्यूचर का long position holding, short position holding, फिर स्टॉक फ्यूचर का long position, short position holding, option call में लॉन्ग शॉर्ट होल्डिंग और index call short long holding और option stock put and call long holding का डेटा अवेलेबल है। चलिए हम देखते हैं क्लाइंट का जो पोजीशन है फिफ्टींथ जनवरी का क्लोजिंग के हिसाब से अगर देखते हैं तो फ्यूचर index में long position one lakh forty three thousand के करीब है और short position one lakh forty six thousand के करीब है। चलिए हम इसमें इफेक्टिव पोजीशन कैलकुलेट करते हैं। अगर हम यहाँ पे देखते हैं लॉन्ग पोजीशन अगर इसका क्लाइंट का माइनस शॉर्ट पोजीशन, और हम इफेक्टिव पोजीशन देखते हैं तो ऑलमोस्ट 2200 कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट में है इफेक्टिव क्लाइंट का। मीन्स ऑलमोस्ट क्लाइंट ने लॉन्ग और शॉर्ट पोजीशन ऑलमोस्ट इक्वल ही कर लिया है। और अगर हम last one two weeks one one week का डेटा देखते हैं, I think eighth of January को जो क्लाइंट का पोजीशन था वो almost minus minus thirty seven thousand contract था, जो कि अभी सिर्फ माइनस टू थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट है। तो इन्होंने अपना शॉर्ट पोजीशन रिड्यूस कर लिया है, लॉन्ग पोजीशन बिल्डअप किया है। अदर पार्टिसिपेंट्स के अगर हम डेटा देखते हैं तो एफआईआई का अगर डेटा देखते हैं तो एफआईआई अभी 43,000 लॉन्ग पोजीशन होल्डिंग है इफेक्टिव, जबकि एट्थ जनवरी को जो एफआईआई का डेटा था ऑलमोस्ट 88,000 कॉन्ट्रैक्ट इसके लॉन्ग पोजीशन होल्ड थे। तो index index में अगर हम पोजीशन देखते हैं फ्यूचर में, में तो क्लाइंट ने अपने शॉर्ट पोजीशन रिड्यूस किया है और एफआईआई ने अपना लॉन्ग पोजीशन रिड्यूस किया है। चलिए इसी तरह से हम अदर।
अदर सेगमेंट में अगर हम देखते हैं तो future long, stock long, stock future long और स्टॉक फ्यूचर शॉर्ट का अगर हम डेटा देखते हैं तो यहाँ पे क्लाइंट के पास almost five lakhs contracts open है स्टॉक फ्यूचर में, जबकि एफ I I के only one lakh thirty eight thousand long position hold है। इसमें भी क्लाइंट ने अपने लॉन्ग पोजीशन इंक्रीज किया है और एफ I ने अपना लॉन्ग पोजीशन रिड्यूस किया है। अब हम चलते हैं index कॉल लॉन्ग और पुट लॉन्ग, इसमें देखते हैं तो अगेन क्लाइंट 58,000 कॉन्ट्रैक्ट्स लॉन्ग में है, जबकि F I I minus thirty three ninety three thousand contract short में है। तो यहाँ पे एफ I I का शॉर्ट पोजीशन है, मे बी ये हेज पोजीशन भी हो सकता है। चलिए हम देखते हैं stock stock option index call short. Call short जो है ये एक्चुअली शॉर्ट पोजीशन होता है और पुट शॉर्ट जो होता है ये लॉन्ग पोजीशन होता है। तो यहाँ पे हम थोड़ा रिवर्स कैलकुलेशन करेंगे, इसमें हम लॉन्ग पोजीशन को से शॉर्ट पोजीशन को माइनस करेंगे, तो ये थोड़ा रिवर्स कैलकुलेशन होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे भी अगर हम देखते हैं तो क्लाइंट के पास one lakh seventy five thousand contracts long में है और एफ I I का देखते हैं तो only almost twenty thousand contracts long में है। तो यहाँ भी क्लाइंट सुपर बुलिश मोड में है। सिमिलरली अगर हम स्टॉक ऑप्शंस में देखते हैं तो स्टॉक ऑप्शन में हमारा uh, ये वाला कैलकुलेशन होगा, लॉन्ग माइनस शॉर्ट, सॉरी। तो स्टॉक ऑप्शन में भी अगर हम देखते हैं तो यहाँ भी कंक्लूजन यही आता है कि almost four lakh forty seven thousand contracts long में है, जबकि F I I only five six thousand contracts long में है। तो ओवरऑल ये स्टॉक ऑप्शन भी देख लेते हैं। स्टॉक ऑप्शन में क्या है कि स्टॉक कॉल शॉर्ट ये बेयरिश पोजीशन होता है और ये लॉन्ग, ये लॉन्ग पोजीशन होता है। तो हम इसको रिवर्स साइड सब्सट्रैक्ट करेंगे, दिस माइनस दिस. तो यहाँ पे हम देखते हैं तो almost one lakh contract short में है क्लाइंट और almost forty three thousand contract short में। इसमें क्लाइंट और एफ I I दोनों, इनफैक्ट सारे पार्टिसिपेंट इसमें शॉर्ट में ही है। तो ये डेटा को हम नलीफाई करते हैं, ये हमें कुछ अपोजिट पोजीशन का इंडिकेशन नहीं दे रहा है। बट अगर हम अदर पोजीशंस देखते हैं, क्लाइंट और एफ I I को हम मेनली अपोजिट पार्टिसिपेंट्स मानते हैं, क्योंकि क्लाइंट और एफ I I का ही ऑलमोस्ट जो पोजीशन है नॉर्मली जो हम देखते हैं वो हमेशा अपोजिट साइड होता है। तो यहाँ हमने देखा है कि क्लाइंट ने शॉर्ट पोजीशन रिड्यूस किया है index में और एफ I I ने लॉन्ग पोजीशन रिड्यूस किया है। और अदर सेगमेंट में देखते हैं तो क्लाइंट के पास लॉन्ग पोजीशन ज़्यादा है एफ I I के, एफ I I के कंपैरिजन में। मीन्स क्लाइंट अब यहाँ पे इस लेवल पे 14,500 निफ्टी index के लेवल पे ऑलमोस्ट लॉन्ग पोजीशन में कन्वर्ट हो रहा है, मतलब कि अब वो कन्विंस हो रहा है कि मार्केट ऊपर की ओर ही जाएगा और इन्होंने अपना शॉर्ट पोजीशन रिड्यूस किया है। लास्ट टेन डेज के डेटा से हमने देखा है कंसिस्टेंटली क्लाइंट ने अपना लॉन्ग पोजीशन रिड्यूस किया है, सॉरी शॉर्ट पोजीशन रिड्यूस किया और लॉन्ग पोजीशन में बिल्डअप किया है, जबकि एफ I I ने अपोजिट एक्शन लिया है, उन्होंने लॉन्ग पोजीशन रिड्यूस किया और शॉर्ट पोजीशन इंक्रीज किया है। तो ये है स्टॉक फ्यूचर का, जहां ऑलमोस्ट फाइव लैक्स का कॉन्ट्रैक्ट है। ये सब जगह मतलब हम इसको मार्क कर लेते हैं, ये भी पोजीशन सारा लॉन्ग का है क्लाइंट का index ऑप्शन में। यहाँ पर भी लॉन्ग का पोजीशन है क्लाइंट का और यहाँ भी क्लाइंट का लॉन्ग पोजीशन है। मीन्स क्लाइंट अब ऑलमोस्ट सारे सेगमेंट में लॉन्ग साइड में खड़े हो चुके हैं। एफ I I के पास अभी भी लॉन्ग पोजीशन है, ये लॉन्ग पोजीशन है, यहाँ भी लॉन्ग पोजीशन है, यहाँ भी थोड़े लॉन्ग पोजीशन है, यहाँ पे ऑलमोस्ट नील है। तो थोड़े बहुत लॉन्ग पोजीशन एफ I I के पास भी है, वो I think few एक दो तीन सेशन में ही ये मैं भी चाहे तो कभी भी ये माल को डंप कर सकते हैं और एफ I I को फुल्ली लॉन्ग साइड में आ, अपना पोजीशन को मूव मूव कर सकते हैं। तो देखते हैं आगे कैसा मूवमेंट आता है, बट जो ट्रेंड है, ट्रेंड चल रहा है डेटा का, उससे यही पता चलता है कि क्लाइंट अब लॉन्ग साइड में मूव करना स्टार्ट कर दिया है और जो बड़े पार्टिसिपेंट है वो शॉर्ट साइड में पोजीशन बिल्डअप कर रहे हैं और अपने लॉन्ग पोजीशन को रिड्यूस कर रहे हैं। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट भी कैसा मूवमेंट रहता है, बट थोड़ा बहुत अपसाइड का मूव आएगा तो हमें ऐसा लगता है कि एफ I अपना पोजीशन को डंप ही करेगा ऊपर के लेवल पे। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में और आगे डिस्कस करेंगे, अगर कुछ अपडेट्स होता है तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूंगा। ठीक है, thanks for watching my video. और आप सब लोग अपना आ, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमने जो डेटा देखा है यूट्यूब पे उसमें ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट व्यूअर्स है जो कि सब्सक्राइबर्स नहीं है। तो सबसे रिक्वेस्ट है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, तो आपको वीडियो का नोटिफिकेशन इमीडिएटली मिल जाएगा। ठीक है, okay, thanks everyone, thanks for watching my video, thank you, bye, happy trading.